मैं कह रहा हूं कि अगर जो है से कोई बच्चा बिहार का रह करके अपनी प्रतिभाओं को निखार रहा है बाहर रह कर करके, तो वो जो है से बिहार की उपलब्धि बड़ी उपलब्धि नहीं माना जाएगा। हमारे बिहार के मिट्टी की उपलब्धि है कि हमारे अनपढ़ गवार व्यक्ति को शिक्षा मंत्री, जिसको इतिहास की जानकारी नहीं है, इतिहास को तोड़ मरोड़ कर करके लोगों को पेश कर रहे हैं।
प्रोफेसर है सर, प्रोफेसर है।
इससे प्रोफेसर हैं तो कौन सा चरवाहा विद्यालय वाले प्रोफेसर है ना, चरवाहा विद्यालय से निकले हुए प्रोफेसर हैं, तो उनके इतने ना आता हो जिसको इतिहास का ज्ञान नहीं हो, इतिहास को और तोड़ मरोड़ करके पेश करना, लिखा कुछ इतिहास में और बोलना कुछ, उसका अर्थ को अनर्थ बनाना, ये जो है से यही प्रोफेसर हैं। वैसे प्रोफेसर से कौन जो है से इसको बिहार को क्या फायदा है, उससे और तो नुकसान ही हो रहा है, सब जगह जगहसाई हो रही है उसे शिक्षा मंत्री के कारण।
साथियों, स्वागत है आपका हमारे DESHPREM NEWS में। अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए BJP के प्रदेश प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी है। सबसे पहले सर स्वागत है, पहली बार हमारे चैनल में जुड़े सर।
जी नमस्कार।
सर ये बताइए कि यूपीएससी रिजल्ट नहीं हो सकता बिहार की शिक्षा व्यवस्था का पैमाना, ऐसा कहना है पूर्व कृषि मंत्री व वर्तमान में रामगढ़ के विधायक सुधाकर सिंह जी का। उन्होंने बताया है कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था इसका पैमाना नहीं हो सकता है।
देखिए, बिहार में प्रतिभाओं की कमी नहीं है। बिहार की मिट्टी में इतनी शक्ति है, इतनी ताकत है कि बिहार के लोग कहीं भी रहेंगे तो अपने परचम को लहराते रहेंगे। लेकिन जिस प्रकार का व्यवस्थाएं बिहार के अंदर में होनी चाहिए शिक्षा के क्षेत्र में, आज दर दर ठोकर खा रहे हैं। पहले भी उन्नीस सौ नब्बे के बाद का जो स्थिति था, हम लोग तो जो है से उस बात को लगातार उठाते रहे कि बिहार इतनी उर्वरा भूमि, इतनी सांस्कृतिक धरोहरों से परिपूर्ण भूमि, इतना हमारा गौरवशाली इतिहास रहा है, और उसके बावजूद हमारे बच्चे जा कर करके किन परेशानी और किन कठिनाइयों से जूझ रहे हैं, जहां कहां जा कर करके लोग रोजगार खोजने जा रहे हैं, जहां उनके जीवन और मौत का कोई ठिकाना नहीं रहता है कि कब कौन प्रताड़ित करेगा, कब उनके साथ दुर्व्यवहार करेगा, कौन सी अनहोनी घटना उनके साथ हो जाएगी। आज वही स्थिति शिक्षा की हो गई। आपको पता है कि बगल में जो है से राजस्थान के अंदर में कोटा है, हमारे यहाँ के बिहार के बच्चे पढ़ने वाले तो हैं ही, कोचिंग चलाने वाले भी लोग यहाँ से जाके वहाँ कोचिंग चलाते हैं। दोनों पढ़ाने वाले और पढ़ने वाले दोनों जो है से जाकर करके वहाँ शिक्षा ग्रहण करते हैं। आप चले जाइए किसी राज्य में, आप चले जाइए कर्नाटक के बंगलोर या अन्य क्षेत्रों में, दिल्ली के मुखर्जी नगर में, आप जाकर के देखिए कितने बिहार के बच्चे किस कठिनाई से वहाँ शिक्षा ग्रहण करने के लिए जाते हैं, वहाँ कोचिंग करने के लिए जाते हैं। अलग अलग राज्यों में तकनीकी शिक्षा के लिए महाराष्ट्र में हो, कर्नाटक में हो, आंध्र में हो या दूसरे राज्यों में वो जाते हैं। तो इसलिए इसलिए उन्होंने कहा है कि बिहार को शिक्षा व्यवस्था जो चौपट हो गई है, तो इसलिए बच्चे अगर यूपीएससी में जाकर करके दूसरे राज्यों के अंदर जाकर के रह कर करके वहाँ तैयारी कर रहे हैं तो उसको उपलब्धि मान लेना ये उचित नहीं है।
इसका दोषी कौन है सर?
हाँ, हमारे बच्चों में उर्वरा शक्ति है जो कहीं बैठ कर करके अपनी क्षमताओं को प्रदर्शित कर सकता है, किसी देश, किसी राज्य, किसी स्थान पर जाकर करके।
सुधाकर सिंह के बातों का आप सुधाकर सिंह के सुधाकर
लेकिन हमको व्यवस्था तो देनी होगी। उन बच्चों को हम अपने राज्य में रख कर करके, हम अपने, मैं कह रहा हूं उन बच्चों को अपने राज्य में रह करके, अपने घर परिवार में रह करके, जिससे उसको आत्मबोध हो अपने घर का, और उसको पूरी व्यवस्था दें, और उससे अगर उपलब्धियां प्राप्त करता है तो हमारा राज्य का गौरव और अधिक बढ़ेगा।
यानी सुधाकर सुधाकर सिंह के सुधाकर सुधाकर सिंह सुधाकर सिंह के बातों का आप समर्थन करते हैं?
इसलिए शिक्षा व्यवस्था जो चौपट हो गई, उस शिक्षा व्यवस्था को सुधारना आवश्यक है।
तो सर सुधाकर सिंह के बातों से आप सहमत हैं?
मैं कह रहा हूं कि अगर जो ऐसे कोई बच्चा बिहार का रह करके अपनी प्रतिभाओं को निखार रहा है बाहर रह कर करके, तो वो जो है से बिहार की उपलब्धि बड़ी उपलब्धि नहीं माना जाएगा। हमारे बिहार के मिट्टी की उपलब्धि है कि हमारे बच्चे कहीं भी रह करके उन उपलब्धियों को हासिल कर सकते हैं। लेकिन बिहार की सरकार को व्यवस्थाएं उनको उपलब्धियों को बेहतर तरीके से और करने के लिए अगर जो है से व्यवस्थित करे तो केवल इतना ही बच्चे नहीं, इससे चार गुना ज्यादा उपलब्धि प्राप्त कर सकते हैं।
सर इसके गुनाहगार कौन है? बिहार में शिक्षा व्यवस्था बिल्कुल चरमरा गई, इसका गुनाहगार कौन है?
सरकार 1990 से 2005 तक Lalu Yadav की सरकार जो चरवाहा विद्यालय खोला, बच्चों को दर दर की ठोकरें खोने खाने के लिए कर दिया, स्कूल भवन का निर्माण नहीं, शिक्षकों की बहाली नहीं, कहीं कोई व्यवस्था पढ़ने का नहीं, कोचिंग संस्थान में चलाने वाले लोगों का अपहरण, कोई जो है से कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त। 2005 के बाद NDA की सरकार बनी तो लगा कि कुछ ठीक ठाक होगा, उस व्यवस्थाओं को ठीक करने का काम NDA की सरकार ने प्रारंभ किया तो nitish Kumar फिर उसी के गोद में जाकर के बैठ करके जो शिक्षा को चौपट करने का काम बिहार को किया था, उसके साथ मिलकर करके बना बनाया जो उपलब्धियां थे और जो काम था उन सबको भी जो है से चौपट करने का काम किया।
सर आप लोग हमें तो चौपट करने का काम किया, सत्रह साल आप साथ में रहे और शिक्षा मित्र का आप लोग नहीं तो बहाली किया था ना।
हम लोगों ने के समय में सर्व शिक्षा अभियान जो अटल जी के समय में चालू किया गया था, उसके अनुरूप काम कर रहे थे। जो छह साल से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए जो शिक्षा देना मुफ्त में और अनिवार्य था, उसको जमीन पर उतारने का काम कर रहे थे। उस समय उस समय सुन लीजिए, उन्नीस हजार प्राथमिक विद्यालयों को खोलना, चौदह हजार प्राथमिक विद्यालयों को मध्य विद्यालय में उत्क्रमित करना, बत्तीस सौ जो उच्च विद्यालय थे उसको प्लस टू में उत्क्रमित करना, प्रत्येक पंचायतों में उच्च विद्यालय खोलना, तकनीकी शिक्षा के लिए अलग अलग संस्थान खोलना, चाहे वह आईटीआई हो या अन्य पॉलिटेक्निक का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग कॉलेज हो, मेडिकल कॉलेज।
सर
लेकिन उसके बावजूद जिसने व्यवस्था को चौपट किया उसके साथ जाकर के गलवैयां डाल लेना, वो बनी बनाई व्यवस्था को और चौपट करने का काम ये nitish Kumar की सरकार ने किया है।
लालू को कोई मतलब नहीं था, उस लालू के साथ बिहार को और बर्बाद करने में पूरी ताकत से जुट गए हैं।
तो सर सत्रह साल आप लोग भी थे, आखिर उस टाइम जब आप लोग शिक्षक बहाल करते थे तो उस टाइम तक जो भी उस टाइम के शिक्षक अभी तक ना संडे लिखने आता, ना मंडे लिखने आता, ना जनवरी लिखने आता, ना फरवरी लिखने आता, तो शिक्षक बहाली तो सर आप लोग मुखिया के हाथ में दे करके शिक्षक को चौपट कर दिया आप लोगों ने।
अरे उस समय उस समय उस समय शिक्षकों की बहाली का एक बड़ा जो है से परिस्थितियां थी कि कैसे बहाल किया जाए।
तो कैसा भी शिक्षक चाहिए
पैसे कई वर्षों से लगातार सर्व शिक्षा अभियान का लैप्स हो रहा था, लेकिन सरकार ने उसका उपयोग करने के लिए नियोजन समितियां बनाई।
तो सर कैसा भी शिक्षक ले लीजिएगा
उस नियोजन समिति के आधार पर नियुक्तियां की गई, लेकिन उसका परीक्षा भी टीईटी के माध्यम से लेकर करके उनको कराया जाने लगा।
बिना पढ़े लिखे।
लेकिन आज जो है से जिस प्रकार से उनके हाथ में दे दिया गया है और ऐसे अनपढ़ गवार व्यक्ति को शिक्षा मंत्री जिसको इतिहास की जानकारी नहीं है, इतिहास को तोड़ मरोड़ कर करके लोगों को पेश कर रहे हैं।
प्रोफेसर है सर, प्रोफेसर है।
इससे प्रोफेसर है तो कौन सा चरवाहा विद्यालय वाले प्रोफेसर है ना, चरवाहा विद्यालय से निकले हुए प्रोफेसर हैं, तो उनके कारण जो है से पूरा शिक्षा व्यवस्था तो और चौपट हो रहा है, पूरी तरह से ध्वस्त हो रही है। तो ऐसे प्रोफेसर का कौन जिसको पढ़ाने ना आता हो, जिसको इतिहास का ज्ञान नहीं हो, इतिहास को और तोड़ मरोड़ करके पेश करना, लिखा कुछ इतिहास में और बोलना कुछ, उसका अर्थ को अनर्थ बनाना, ये जो है से यही प्रोफेसर हैं। वैसे प्रोफेसर से कौन जो है से इसको बिहार को क्या फायदा है, उससे और तो नुकसान ही हो रहा है, सब जगह जगहसाई हो रही है उसे शिक्षा मंत्री के कारण।
तो ऐसे शिक्षा मंत्री के कारण हर जगह जगहसाई हो रही है और शिक्षा व्यवस्था बिहार में बिल्कुल चरमरा चुकी है और nitish Kumar ने उनके गोद में जा करके बैठ करके शिक्षा व्यवस्था को और बर्बाद करने का काम किया है। ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे BJP के प्रदेश प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल जी। तो साथियों आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट्स में जवाब जरूर दीजिएगा। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो और शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS.